नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के उपर दोस्तों आज इस वीडियो के अंजर हम चर्चा करेंगे कि कल जो 13 अगस्त की एक्सपारी होनी है वो कौन से लेवल के आसपास हो सकती है क्या पॉसिमिलिटी हो सकती है और लॉजिक के सब बात करेंगे बिना लॉजिक के हम बात करते ही नहीं है अपने चैनल के उपर आप लोग सब जानते ही हो ठीक है तो पहले तो मैं काफी लोगों के कोशन मेरे को आ रहे है कि भाई सर आपने ये क्या लिखा है अपने टेलीग्राम चैनल को पर यह मेरा टेलीग्राम चैनल में और इसका लिंक जो है आपको वीडियो की निचे मिल जाएगा और यहाँ पर इस चैनल के ऊपर आपको केवल और केवल एक ट्रेंड मिलेगा और लाइव अपडेट्स मिलेंगी on the basis of the live data ठीक है तो इसमें कोई आपको trade वगरह नहीं मिलेंगी, trend मिले आपको और वह trend को पहचान के आपको खुद-भख शुद-खुद trade करना पड़ेगा ठीक है ? तो यह केवल ओर केवल आपको trend बताएगा spoon feeding नहीं करेगा यह channel मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ ठीक है तो आप इस channel के उपर आके live market में check कर सकते हो कि market में trend गया चल रहा है market में क्या activity चल रही है क्या नहीं चल रही तो यह आपका benefit हो सकता है इस channel के उपर आके ठीक है तो इस channel के लिंक है जो वो है वीडियो के नीचे मिल जाएगा आपको वीडियो के नीचे लिंक पे उपर click कीजिएगा और description के अंदर वो link मिल जाएगा और उस पे click करके आप इस channel के उपर join कर सकते हो ठीक है तो बहुत सारे question मेरे को ये पूछे गए कि जी आपने ये क्या लिख दिया अचानक से अपने channel के उपर जो टेलिग्राम channel है उसके उपर के कल एक big move के लिए nifty को आज ही ready कर दिया गया ठीक है और इसकी जो timing थी timing भी वो जो थी वो साड़े तीन बजे की थी ठीक है ये पोस्ट में डाला ठीक है अब ये पोस्ट है क्या बहुत सारे question पूछ रहे हैं लोग ठीक है तो मैं इसको पहले से पहले तो मैं आपको ये सब चीज बताऊंगा जरूर और एक important information में दिने चाहता हूँ कि कल है expiry ठीक है expiry है कल और expiry वाले दिन क्या होता है याद करो ये वाली वीडियो max pain point analysis इस वीडियो के अंतर मैंने बताया था कि expiry वहीं होती है जहांपर max pain point साड़े तीन बजे closing के वक्त expiry day वाले दिन खड़ा होता है तो कल का दिन किस max pain point को follow करने का दिन ठीक है जहांपर max pain point मिलेगा आपको साड़े तीन बजे expiry के वक्त वहीं पर market closing करेगा मैं आपको अभी से पहले से ही बता रहा हूँ ठीक है दूसरी चीज अभी जो max pain point है market का वो मैं आपको बता देता हूँ इस week का 11,300 के उपर खड़ा है तो यानि कि अगर आज के दिन देखें के बहुत कहां पर closing हो सकती है nifty तो definitely इस level के आज सपास closing हो सकती है max pain point के हिसाब से लेकिन एक important बात कि max pain point इस वाली वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि change होता रहता है live market में क्यों कि होगा क्या क्यों क्यों कि expiry यह तो बहुत सारी positions close भी की जा जाएंगी और जो नई position बनाई जाएंगी वो intraday में केवल केवल premium को खाने के लिए बनाई जाएंगी ठीक है तो overall क्या होगा overall यह होगा कि बहुत सारी positions close होंगी बहुत सारी बनेंगी तो हो सकता है max pain point shift होता रहे हो सकता है 11,200 पर आ जाए और हो सकता है 11,400 पर भी चल रहा तो यह आपको track करना पड़ेगा कल लाइव market में किस तरफ shift हो रहा है नीचे के तरफ shift हो रहा है तो market जो है 12,200 पर closing देगा अगर उपर के तरफ shift हो रहा है यह तो market जो है आपका 12,400 पर closing देगा ठीक है तो इस तरीके से आप इस वाली video को चेक करिए इस video को लिंक है वो पता लगा के calculate करके आप अराम से पता लगा सकते हो खुद बखुद के भई market कहां पे closing देगी ठीक है तो यह बात हो गई important बात जो कि कल आपको खया लखनी है पहली चीज़ तो यह अब आते हैं फटाफट से हम nifty के चार्ट के उपर ठीक है तो यहाँ पर क्या है यहाँ प है कि भई 10,850 यह लेवल और 11,350 यह लेवल इस लेवल के अंदर consolidation चल रहा है ठीक है और इस हफते जो हमारा इस वाला weekly व्यू जो हमने पोस्ट के वह से रड़े को उसके अंदर हमने कहाता कि भई 11,000 से लेके और 11,000 350 की range जो है इस हफते के लिए है ठीक है अद्दा के चेक कर लिजेगा जो हमारा weekly analysis है जो हम Saturday को पोस्ट करते हैं और market देखो तीन दिन ओलिडी हो चुके है तो हमारे जो analysis हमने किया था weekly वाला उसको follow कर रहा है market इस range को ना उपर के तरफ ब्रेक कर रहा है और ना नीचे के तरफ ब्रेक किया ठीक है जो हमारा weekly analysis होता है वो हमेशा सही होता है और accuracy अच्छी है उसकी तो उसको जरूर देखा कीजिए पूरा देखा कीजिए ठीक है अब बाग करते हैं आगे अब देखो यहां पे उस box के अंदर जो box जो मेरे range आपको बताई थी यह 500 point की range 10,850 से लेके 11,350 तक की वो range पूरी की पूरी इस box के अंदर बनी हुई है यह वाली और यह वाली ठीक है यह जो box दिख रहा है आपको और देखो निफ्टी इसी box के अंदर है कब से है 17th July से है याद रखिएगा 17th July से ठीक ठीक है और almost one month होने को है और अभी भी इसी box के अंदर trade कर रहा है ठीक है तो ध्यान दीजेगा बहुत time हो चुका है one month बहुत होता है और मैंने अपनी अभी जो एक वीडियो पोस्ट की थी तीन दिन पहले जो की यह वाली वीडियो है मैं आपको दिखा भी देता हूं कि जो आपकी यह वाली वीडियो है history is repeating again ठीक है इसका लिंक भी आपको उपर आई बिटन के अंदर मिल जाएगा इस वीडियो में मैंने साफ साफ कहा था कि भाई consolidation जो है आप नवंबर तक अक्टूबर तक चल सकता है आपका ठीक है तो इस बात का खया लगिएगा अक्टूबर इस वाली वीडियो के अंदर है ठीक है चलो अब हम करते हैं आगे की चर्चा देखो अभी जो max pain point है nifty का वह 11,300 का है वैंने आपको अलड़ी बता दिया तो अभी maximum positions जो है वह 11,300 के आसपास बनी हुई है तो अभी current के हिसाब से level जो है कल की expiry का यही निकल के आता है ठीक ह और कुछ भी change होगा तो वह telegram channel के उपर बताऊंगा मैं ठीक है लेकिन एक बहुत important analysis जो है मैं आपको बता देता हूँ वह क्या analysis है देखो पहली चीज तो यह fibonacci मैंने draw किया हुआ अपनी channel के ऊपर ठीक है अपनी chart के ऊपर fibonacci मैंने draw किया हुआ और जो इसका 78% का जो वह ह है आपका retracement level उसका level check कर लो 11,377 का निकल के आ रहा है exactly इसको अगर round figure कर लेते हैं तो 11,380 का निकल के आता है ठीक है और आपने देखा भी होगा कि कल के दिन कल जब market इस level के आसपास पहुंची थी 11,372 का high बनाया market में तो already 78% का retracement level है वो test कर चुकी है ठीक है, test कर चुकी है लेकिन इसको break नहीं किया, इस 78% वाले level को break नहीं किया ठीक है अब break क्यों नहीं किया क्योंकि आप पर volume की कमी है, volume नहीं है और volume होगा, तब भी ये level break हो पाएगा, जो 78% ये है ये जो level 78% का है तब भी break हो पाएगा जब volume होगा लेकिन पिछले चार तो मुझे लगता कि अभी यह 377 का जो लेवल है यह कल तूटेगा ठीक है हो सकता है 14 को यहां पर announcement है कुछ PM Modi की तरफ से ठीक है 14 अगस्त को ठीक है तो हो सकता है कुछ positive announcement हो तो यहां पर volume generate हो जाए और यह level break हो जाए अगर यह level break हो जाता है जिसके chances तो मुझे लग रहे हैं के होगा ठीक है अगर यह level break हो जाता है किसी भी news की वज़द से तो याद रखना अगला level जो है ना वह मैं आपको अभी से दे देता हूं लेकिन यह level कल के लिए नहीं दे रहा है कभी आप यह समझो के कल के लिए दे रहा हूं ठीक है अगला level है दोस्तों 11,540 का जो की आपको मिलेगा मिलेगा अगर यह level टूड़ जाता है 78% वाला और यह level कौन सा level है यह level ही जो गैप मिल रहा है न गैप दिख रहा है आपको जहां पर मैंने अपना कड़सर रखा हुआ है यह जो गैप है दोनों केंडल के बीच में वंडे के ऊपर है यह गैप आप अपने चार्ट के ऊपर भी जाकर कर लिजेगा खुद ही खु जरूर होगा क्योंकि इतना नजदीक अगर मार्केट पहुंच गया है और इस गैप को फिल ना करे और एक यही गैप है जो कि बचा हुआ है बाकि सारे गैप जो है सब फिल हो गए यह भी फिल हो गया यह भी फिल हो गया है ना सब गैप फिल हो गए बस यही बचा हुआ है और नज़दी कितने market पहुँच चुका है तो ये unfair होगा मतलब market की तरफ से कि इस gap को fill करे बिना ही market नीचे लोड़ जाए ठीक है तो ध्यान दीजेगा ये level अगस सीरीज के लिए अभी bank on है हमाई तरफ से और हम लोग bullish ही हैं हम लोग premium members के जो group है हम लोग carry forward करी रहे हैं अपनी calls को ठीक है और basically मुझे लगता है कि अगस्त के अंदर ये level एक बार तो जरूर आना ही आना है तो मैं इस level तक तो है इस level तक जो है market के अंदर bullish हूँ अगस सीरीज के अंदर ठीक है कल की बात करें तो कल का जो important level रहेगा मुझे लगता है 11300 के उपर ही market दम तोड़ देगा closing करेगा लेकिन एक important बात यह है क्योंकि कल भी premium को DK करना पड़ेगा जबी तो उनको profit होगा ना बड़े players को ठीक है आज तो नोंने किया ही किया premium erosion day था आज मैंने अपने टेलेग्राम चैनल पर बताया भी था ठीक है उसकी वीडियो भी बना रखी है वो भी आपको link पर मिल लग जाएंगे तो ऐसा market कल मिलेगा पका पहली बता रहूं prepare रहना तो कोई direction नहीं रहेगे कल के market में ठीक है और अगर ऐसा market नहीं मिला गलती से भी जिसके chances बहुत कम है ठीक है तो भई या फिर तो एक तरफा market मिलेगा और वो market रहेगा bullish मैं आपको पहली बता रहूं लेक कि उनका motive है किसका बड़े players का ठीक है यह दोनों बात बता दी मैंने आपको तीसरी बात भी बता दी कि मैक्स pain point को follow करना है मैक्स pain point कहां पे है 11300 के उपर भी है ठीक है और फिबो नाशी के हिसाब से मैंने आपको अगस की series के level भी दे दिये जो कि आपको खयाल लखने है और range भी breakout नहीं किया है इसी level के अंदर है हमारा nifty follow हो रहा है nifty view का जो view है वो भी follow हो रहा है अब एक important बात एक important बात है इसको पहले delete कर देते हैं अब लोग इसको delete कर देते हैं ठीक है अब इसको भी हटा देते हैं ठीक है इसको भी हमने हटा दिया अब ध्यान ध्यान दो एक चीज़ important बात है कि यहाँ पर ना मैंने moving average लगाया हुए लगाया हुए इस वक्त 25 डेज का बहुत विच technical के हिसाब से market जो है nifty जो है one day के चार्ट के ऊपर 20 डेज का moving average simple moving average follow करती है लेकिन फिलाल यह नहीं हो रहा है फिलाल यह वाला हो रहा है तो इस चीज़ का ख्याल लगो ठीक है यह important बात है मैं आपको बता रहा हूँ देखो यहाँ पर इस अगर यह moving average की line जो है 25 डेज की तो देखो यहाँ पर support लिया इसके हिसाब से यहाँ पर भी support लिया इसके हिसाब से ठीक है तो अगर अगली बार जब गिरेगा तो market इसके level जहाँ पर भी उस वक्त होगा यह moving average का level जहाँ पर भी होगा उस वक्त है वहाँ पर भी support ले सकता है तो इस चीज़ का ख्याल लखिएगा one day chart के ओपर इसको लगा के लखिएगा आपको समझ में आ रहेगा कि 25 डेज का moving average है उसके आसपा support मिलेगा next time जब market तूट देगा तो और अगर इसको break कर देता है नीचे के तरफ तो भई फिर तो फिर downfall शुरू हो जाएगा कोई कुछ नहीं कर सकता ठीक है जब कभी भी market retrace करेगा ठीक है तो market में 25 days के moving average के ऊपर खयाल लखिएगा मैं आपको पहले से ही चेतावनी दे रहा हूं और समझदारी की बाद आपको ठीक है तो कल के लेवल के बाद कर लेते हैं ठीक है लेवल जो है वह आपको अपनी स्क्रीन पर दिख जाएंगे अभी पहले में इसको delete कर देता हूं ठीक है इसको जो है मैं delete कर देता हूं और चार्ड जो है मैं one hour के उपर लगा देता हूं ठीक है निफ्टी की यहां पर चीफ कर चुकी है मार्केट ठीक है तो अगला लेवल दोस्तों देखो यह है आपका 11,000 यह वाला 340 का ठीक है 11,000 340 का next target है और इसको अगर ब्रेक कर देती तो भाईया फिर वही final level जो फिबोनाची का level है आपने आपको मैंने बताया यह था 376 का ठीक है यह level final है ठीक है तो यह दो level बचेंगे उपर की तरफ 340 और 376 इसके आज पास अगर आपको मार्केट मिल जाता है तो भाईया अपने call side को book कर लेना आपको मैं आपको पहली बता रहा हूँ call side को book कर लेना ठीक है सब को बता रहा हूं कोई जो भी call side में हो थीक है इसको call side को भूख कर लेना ठीक है दो बर बोल दिया ठीक है तो यह levels है। आपके यह जो levels है यह सारे के सारे लेवल जो है आपको black color के screen के ऊपर करना क्या है कुछ नी करना देखो इसके ऊपर ही चल रहा है 25 देश के moving average जो line है इसके ऊपर ही चल रहा है market एक गंटे और बीजे को गश्य मार्किट दो बूलिश ही है market बिजरिश है नहीं और हम बताई रहें आपको regularly की market bullish है अपने डेली के वही वू में बताते ही है ठीक है अब होगा क्या देखो यह जो अभी जो मुविंग अब यह 25 डेस का वो है 11,295 के ऊपर ठीक है अब अगर मार्केट आपको इस लेवल के ऊपर ही मिल जाती है ओपनिंग कल की ठीक है तो समझ लीजेगा कि मार्केट इस करेगी ठीक है तो वहाँ पर आपको लेवल मिल जाएगा 340 का और 370 का कल अचीव होता हुआ किसमें निफ्टी में ठीक है अगर गैप अपनिंग होती है तो या फिर इस लेवल के ऊपर उपनिंग होती है तो ठीक है तो कुछ नहीं करना आपको 37.50 का एक मूव मिल सकता है है अपसाइड ऐस लेकिन वुख कहा करना आपको बता ॡिया 376 का लेवल है भुख करने के लिए प्रॉफिट को ठीक है चलो बैंक निफ्टि की लेवल देख लेते हैं एले ये लेवल की बात कर लेते हैं ठीक है याद करो वीक्ली एनलिसिस के अंदर ठीक है तो ये लेवल तो देखो सारे ही अचीव हो गए यह लेवल मैंने अभी ड्रा किया है मैंने आपको final level दिया था याद करो weekly analysis के अंदर 22 328 का 300 जिवल लेवल दिया था मैंने आपको last चेक कलना जाके ठीक है 2200 300 का level दिया था मैंने आपको और यह अचीव हो चुका है दोस्तों यह अचीव हो आज ही अचीव हो गया और एक बहुत इंपॉर्टन बात कि मॉरेटोरियन जो है ना मॉरेटोरियम जो है वो अब आगे नहीं बढ़ेगा गौर्मेंट ने बोल दिया अगस्त की जो छूट दी गई थी पबलिक को कि वही अपने लोन के अगेंस्ट में पेमिंट ना करना ठीक है वो अगस्त तक ही है वैलिड अब आगे नहीं बढ़ेंगे इसको सप्तंबर में आपको अपने लोन के किस्त बढ़नी पड़ेगी मैं पहली बता रहा हूं ठीक है आपके पास पैसा हो चाहे ना हो लोन के किस्त भाई देनी पड़ेगी आपको मॉरेटरियम माफ माफ ही अगस्त तक ही देगा उसके बाद नहीं देगा सितमर में ठीक है तो यह क्या है यह बैंक के point of view से banking system बैंक के point of view से यह positive खबर है और उसके basis के ऊपर ही यहाँ पर आप देख सकते हो कि आज के दिन अगर हम एक गिंटे के चार्ट के ऊपर देखें आज के दिन देखो यहाँ पर आज कर मार्केट यहां खुला था और कितना अच्छा रिकावर किया बैंक निफ्टी ने ठीक है तो भाई ठीक है अच्छी गवर चल रही है हर जगा वैक्सीन की भी ख़वर चल रही है मतलब FII बाय कर रहे हैं ठीक है तो यह सब जो है आपका यह बैंक निफ्टी की लेवल ठीक है और 22,500 का लेवल यह आपको मिल सकता है अगर गैप अप उपनिंग होती है और आपका 22,300 के ऊपर मार्केट टिक जाता है तो तब मिलेगा आपको यह 200.00 के अपसाइड मूव अदर्वाइस नहीं मिल पाएगा ठीक है और बैंक निफ्टी की जो क्लोजिंग ह है कि 22,200 के आज़ पस हो सकती है जोकि max pain point अभी यहीं पर है ठीक है ठीक है बाकी आप calculate कर लिजिएगा बैंक निफ्टी का जो max pain point है उसका भी यही फार्मला है कि max pain point के आज़ पस ही closing होगी इसकी भी ठीक है अब हम आते हैं दोस्तों सवाल पर है अब हम उस सवाल के उपर आते हैं जो कि मैंने आपको लिखा हुआ था कहां पर अपने टालिग्राम चैनल के ऊपर कि बड़ा मूव है ठीक है अवेटेड जो है बड़ा मूव है अब उसका लॉजिक समझ लेना ठीक है देखो होता क्या है कि पूरे दिन ना प्रीमियम किन्दर चल रहा था अपना फ्य आपन आवर में क्या हुआ कि प्रीमियम के अंदर ना काफी ज़्यादा गिरावट आई और वो क्लोज आ गया किसके वो आ गया क्लोज अपने इसपॉर्ट के तो समझदार आत्मी अब ये बताओ आप सब लोग कि इसमें हुआ क्या ये नीचे क्यों गिराया गया फ्यूच आप नहीं यह यह तैसे क्यों क्यों कि देखो लिएल पोजिशन अगर है तो मार्केट को नीचे गनना चीज था ना मार्केट तो नहीं गिरी नीचे मार्केट के खूजंग तो उपर ही होई है पैली चीज तो यह दुसरी चीज कि एफई आयी क्या है ए एफई तो भइय कर कर रहे हैं लेकिन एक्विटी को FII क्या कर रहे हैं बाइ कर रहे हैं अब FII एक तरफ दो पॉडिशन में आता नहीं है एक्विटी में बाइ कियाá, फ्यूचर को आज शौट कर दिया तीन से साढ़ी दिन मजे के बीच में मैं तो ये शौट पॉडिशन फ्यूचर के दिया को तो ये वहाँ कौन सी पॉड़िशन थी वहाँ बाइजिंग वाली पॉडिशन कभी भी real positions नहीं होती ठीक है तो simple सी बात है मुझे पतलग चुका था कि वहाँ पर FII buy कर रहा है live market में मुझे पतलग चुका था इसलिए मैंने वो group में message डाल दिया था मुझे दिख गया था कि equity में buy कर रहा है FII इसलिए उसने short किया है future को अब FII अगर market को buy कर रहा है तो क्या market नीचे गिनने देगा वो नहीं गिनने देगा तो simple सी बात है market को वो ओर उपर लेके जा सकता है FII ठीक है और साथ में आप देखना तीन बजे से लेके और साड़े तीन बजे के बीच में देखना ज़ा ठीक है तीन बजे से लेके और साड़े तीन बजे ये टाइम फ्रेम है इसके अंदर आख के चेक करना अगर आपने IV को record किया होगा आइवी जो है put side था बहुत decrease हो गया था जिसकी बज़े से put writers जो है वो activate हो गए थे आखरी के आधे गंटे में तो ये भी second sign है कि equity को buy किया गया है और put writing की गई है और future को short किया गया है इसको तीनों को combine करो गए न तो एक bullish संकेत निकल के आता है ठीक है अब ये bullish move कितना बड़ा होगा ये देखने वाली बात है लेकिन भाई संकेत तो ये निकल के आता है अब ये होगा या नहीं होगा वो कल आपको पता लगी जाएगा हो सकता है gap up हो जाए gap up होने के बाद market वापिस 11300 के उपर आ जाए ठीक है तो चलो ये था क्या कहते हैं एक छोटा सा मेरा answer और ये सब आपको देखनी होती है future की positions, options की positions IV, सब देखना होता है और मैं सब कुछ देखता हूँ ठीक है? I hope आपको कौन सब समयमा आ गया होगा तो भई वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजएगा कुछ नया सीकिन ने को मिला तो प्लीज शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ और subscribe चैनल को जरूर कीजएगा और bell notification को दवाना बिलकुम मत भूलेगा ताकि कोई भी यहाँ पर वीडियो आती है तो उसकी notification तुरंद आपको अपनी email या app के ओपर मिल जाए यह वीडियो जरूर देखना जो कि आई बटन के ओपर मिलेंगे आपको बाकी मिलते हैं कल अपने टालिग्राम चैनल के ओपर टालिग्राम चैनल का जो लिंक है वो वीडियो के निचे मिल जाएगा जोइन कीजेगा और आपको एक ट्रेंड मिलेगा find out करने के लिए thank you thank you so much